दोस्तों बिहार SSE सची वाले सहक की त्यारी करने वाले सभी छात्रों के लिए बहुत बड़ी खुस खबरी है तो चलिए देख लिजे क्या कुछ खुस खबरी है बिहार SSE के और से क्या कुछ खुस खबरी दिया गया है और आपके मन में दोस्तों सबसे बड़ा सवाल यह है कि कैसे भी करके सिक्जाम में रिजल्ट लेना है रिजल्ट दोस्तों इसलिए जरूरी है कि ये दरोगा BPSCN ने परिक्षा नहीं है कि अगर इस बार सेलेक्षन नहीं हुआ तो अगली बार भरती आईगी फॉर्म भरेंगे अच्छे से त्यारी करेंगे सेलेक्षन ले लेंगे ये भरती दोस्तों 8 से 10 साल बाद दी जाती है पिछली बार का आप देखेगा तो 2014 में भरती दिया गया था ठीक 8 साल के इंतजार के बाद 2022 में भरती आई है अब अगली भरती 2018-2030 में इस तरह से आएगी और सचीबाल ऐसा है कि इससे पहले भी भरती 10 साल 12 साल पे दिया गया है आप देखेगा तो इससे पहले 1999 में दिया गया था 1999 एक बाद 2011 में ठीक 11 साल बाद 10 साल बाद हुआ और फिर 2014 में भरती आई 2014 के ठीक बाद 8 साल बाद 2022 में और अब अगर इस बार सेलेक्शन आपका नहीं होता है तो अब अगली भरती के इंतजार आपको 2018-2030 तक करना परेगा और इस भरती में देरी होने का सबसे बड़ा यही कारण है कि यह ओफिस्यल जॉब है, ओफिस वाला जॉब है और ओफिस वाले जॉब से रिल्टेट जो भी भरती है बहुत ही कम पदवपर दी जाती है और इस बार सची वाले इस हैक में अच्छा खासा सीट है 1360 सीट है, 2014 में 500 ही के लगभग में सीट था इतने पदवपर अब आगामी भरती में भी आपको नहीं देखने को मिलेगा इसलिए आपको हर हाल में इसी बार रिजल्ट लेना है तो रिजल्ट के लिए आप लोगों के और से यह पूछा जा रहा था कि कैसे भी करके मेरा रिजल्ट हो जाए अब आप देखेगा एक्जाम डेट तो आही गया है इसके बारे में आप लोगों को दो दिन पहले बताये थे कि एक्जाम डेट बिहर से सी के और से यहाँ पर दिया गया है कब परिक्छा लेंगे संभावित बताया गया है अब एक्जाम डेट के कोर्डिंग आप देखेगा दोस्तों तो आपके पास मेक्सिमम यहाँ पर 40-50 दिन के बीच में समय है और 40-50 दिन बचा हुआ है तो इसके लिए आपको बहुत अधिक अब यह नहीं है कि आप एक करके सिलेवास अच्छे से पढ़ पाईएगा अब आपको सिमीत पढ़ना है जो बिखार SAC का पैटर्न है प्रिवियस एर का पैटर्न है उस एकौर्डिंग इसके लिए दोस्तों एक कोर्स शुरू किया है अगर आप चाहते है तो बेहतर त्यारी करना इस कोर्स को जोएन कर सकते है बाकी चलिए गुड नियूज के बारे में देख लिजिए बिखार SAC कोर से क्या कुछ खुस खबरी दिया गया है यह जो कोर्स है दोस्तों क्रैस कोर्स है क्योंकि अब आपके पास बहुत समय नहीं बचा हुआ है इसमें सभी विशाय की अच्छे से संपूर्ण त्यारी करवाएंगे मैथ रिजिनिंग जीके साइंस है और सबसदीक आपको मैथ रिजिनिंग पर ही धियान देना है क्योंकि यहां से 75 क्विस्चन है अगर आप 75 में से 70 बना लेते हैं तो असानी सापका रिजल्ट हो जाएगा और साथ में दोस्तों इसमें 20 साल का आपको क्विस्चन बैंक मिल जाएगा बिहार एसे सीम अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो सबसे पहला जरूरी है क्विस्चन बैंक अगर आप क्विस्चन बैंक को मैथ रिजनिंग जी के साइंस हो गया अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं जहां जहां से क्विस्चन आया है जिस भी टॉपिक्स आया अगर आप उसको कंप्लीट कर लेते हैं इसी से आपका असानी से रिजल्ट हो जाएगा खास करके math reasoning में जो previous year का pattern है वही pattern पर question पूछा जाता है और कुछ ऐसे भी topic है math reasoning में जो अन्य general competition में नहीं पूछा जाता और विहार SSC में पूछा जाता है जैसे आपको permutation, combination, topic से question देखने पिलेगा वह ऐसी बहुत सारे reasoning में भी topic है जो general competition में नहीं पूछा जाता लेकिन वि course में दोस्तों आप लोगों को पिछले 20 साल का 2003 से लेकर के 2022 तक जितने भी exam हुए सभी exam का आपको question test के रूप में मिलेगा उसका discussion भी क्राएंगे और एक PDF भी यहाँ पर मिल जाएगा आप लोगों को 20 साल question बैंका जो भी यहाँ पर important question रहेगा उसमें से उसका PDF जो आपको देर सो में से 30 question तक आपको हुब हो repeat देखने को मिलेगा इसलिए previous year अच्छे से complete करना है और all subject math reasoning, gk science है यह आपको topic wise video मिलेगा तो आप चाहते हैं जोइन करना तो बहुत ही कम press पर है यह नहीं कि इसके लिए आपको 2000-3000 रुपे पे करना परेगा 900 रुपे लगभग इसका payment है तो जाइए आप application से जुर जाइए और फटाफट इस course को जोइन कर लिजे अब आपके पास सिमीत लगभग 50 दिन का समय बचा हुआ है अच्छे से त्यारी किजिएगा एक सीट आपका हो जाएगा अब चलिए यहां पर good news के बारे में देख लिजे तुभी यहां पर दो 2014 वाला भरती 2022 में complete हुआ इस तरह से तो दोस्तों बिहार SSE सची वाले सहक का पिछला जो 2014 वाला भरती था यह भी तीन साल में पूरी तरीके इस complete हो गया था और इस साल 2022 वाला भरती जब भरती आये थी उसी समय आप लोगों को बताया थी कि यह दो साल में complete हो जाएगा 2023 के लास्ट में नहीं तो 2024 के सुरू में आप लोगों की जोइनिंग सारी परक्रियाए हो जाएगी और आप दिखेगा तो बिहार SSE मीशन मोड में लग गया है इस भरती को complete करने में सबसे पहले यहां पर exam date दे दिया गया है और exam date में यह नहीं है कि student को 2-3 महने 4 महने का समय द लेने की लेकिन 10 तारीक को यहां पर ईद के कारण से यह 10 तारीक तो नहीं हो पाएगा अब अगला यहां पर जरूरी नहीं है कि Sunday को ही लिया जाएगा बिहार SSE में यह भी pattern रहा है कि Sunday के लावा दूसरे date में भी परिक्षा लिया जाता है अभी आप BPSC का हाल फिलाल उधा को लागातार परिक्षा लिया गया था इस बार यहां पर 9-10 अब कम चांस लग रहा है 14-15 तारीक से पहले बिहार SSE कोषिस किया जा रहे किसी दो डेट में परिक्षा ले ले और यहां पर इस न्यूज को देखिएगा डिटेल्स न्यूज को तो बांकि यहां पर देखिए हिंदुस्तान का न्यूज है बिहार लोग सेवायो की सरसट में सुनूग परिक्षा का पेपर लिक होने के बाद राज जी की सभी परत्योकता परिक्षा कायो काफी सक्थी के साथ परिक्षा कराने के त्यारी में लगे हैं तो यहां पर दोस्तों कटप में कम जाने का कारण यह है कि परिक्षा बहुत ही सकती तरीके से होड़ी है यह नहीं है कि पहले के तरह question paper link हो जाएगा answer की viral हो जाएगा question paper link answer की viral होने के कारण से cut up बहुत हाई चला जाता है जो भी पढ़ने वाले candidate रहते हैं अगर डेर सो में 100 बनाएंगे cut up 110 चला जाएगा किसी का result ही नहीं हो पाता है अब अगर परिक्षा सकती तरीके से होगी question paper link answer की viral यह सब कुछ भी नहीं होगा तो जो student को question बन रहा है उसी according cut up जाएगा cut up हाई नहीं जाएगा तो पर सभी पढ़ने वाले candidate का ही selection हो पाएगा तो पहली बात तो बिहार SSC जो पंसवर्शी योजना को लेकर था यह नहीं होने जारा है आप अच्छे तरीके सेख्जाम दीजे PT निकाली, PT में percentile है तो percentile से अगर आप बचना चाहते हैं यह नहीं चाहते हैं कि luck यहाँ पर meter करे तो आपको अच्छा है score करना परेगा जिसे हर हाल में आपका result आजाए और यहाँ पर आप percentile को लेकर भी आवाज उठा सकते हैं कि सही तरीके इस formula यह सब जारी किया जाए कि किस basis पर percentile त्यार किया जाता है question paper answer की जो देने का प्रवधान है तो इसको लेकर तो अभी कुछ फैसला नहीं हुआ है 2017 से पहले दिया जाता था अगर आप लोग आवाज उठाएगा तो इस पर 2022 में exam में question paper दे दिया जाएगा 2017 से बंद किया गया है 2022 में question paper answer की भी दिया जा सकता है अगर आप लोग मिलकर सभी आवाज उठाते हैं तो question paper answer की दे दिया जाएगा तो इससे आप और असपस्ट पता चल जाएगा कि आपका कितना question बना है कौन से answer question का answer गलत है यह सब चीज़े और यह जरूरी भी है दोस्तों तो वो नई सरकार बनी है तो आप उमीद कर सकते हैं और अगर आप अबाज उठाएगा तो बिलकुल question paper answer की इस पार मिल जाएगा और मिल जाएगा तो बिलकुल आप समझ सकते हैं कि exam बिलकुल पारदर्शी तरीके से हुआ है और यहाँ पर देखेगा तो इस परिक्षा में नौलाख दो हजार अब भिहार थी नौलाख बारह हजार टोटल है अवेदन के और इसके माध्यम से 277 इसमें और सीट 61 बढ़ गया तो इस तरह से आप देखेगा तो टोटल सीटों की संख्या जो है 244 होगे यानि लगभग साठे 200 सीट है और इसमें रिजल्ट जो दिया जाता है पीटीक जाम में वेकिंसी का पांच उना दिया जाता है तो लगभग 12,000 कंडेट को पीटीक जाम में रिजल्ट दिया जाग और इस 12,000 में आने के लिए सबसे अधी कंपेटिशन भी ही आपका है यहाँ पर देखिएगा तो टोटल जो फॉर्म फिलप होगा है 9,12,000 कंडेट टोटल फॉर्म फिलप किये हैं और इसमें से यहाँ पर जो सेलेक्शन होगा मात्र 12,000 कंडेट का 9,000,000 सीधे यहाँ पर बाहर होगे अगर आप इस बाहर की लिष्ट में नहीं आना चाहते हैं तो बेहतर त्यारी आपको करना परेगा अगर आपकी बेहतर त्यारी नहीं है तो एक अप्लिकेशन पर मैट रिजनिंग का भी कोर्स है और एक संपूर्ण कोर्स में क्रेश स्कोर से लगवग 50 दिन का आपके पास समय है अच्छे तरीके से त्यारी करके एक्जाम दीजे बिल्कुल आपका रिजल्ट हो जाएगा और अभी आप लोगों का प्रेक्टिस सेट में इतना स्कोर आना चाहिए तो जो प्रेक्टिस सेट अगर सेम पैटर्न पर है जिस तरह से बिहार सेसी का पैटर्न है तो अगर आपका 120 प्लस आ रहा है तो आप सेफ है आपका रिजल्ट हो जाएगा लेकिन यहीं तक आपको रूखना नहीं है अभी और आपको त्यारी करने अगर एकजाम में हार्ड कुश्चन आ गया तो उस कंडिशन में भी आपका सेलेक्शन हो जाए किसी कुछ भी करके सेलेक्शन हो जाए यहां पर देखेगा दोस्तों एक पद सबसे पहला यहीं कि परिक्शा कादाचार मुक्त हो और साथ में क्वेस्चन पेपर भी दिया जाए तो इसको लेकर सभी लोग मिलकर आवाज उठाई जिससे क्वेस्चन पेपर एकजाम में मिल जाए आंसर की मिल जाए और इसके बाद आप मान सकते हैं कि एकजाम बहुत बहुत अधिक समय नहीं मिलने वाला है तो लगभग पचास दिन का समय बचा हुआ है मिशन बोड में आप त्यारी में लग जाए विहार SSC अपनी वर से संपूर्ण त्यारी में लगी गया है कि एकजाम सही तरीके से लेना है टोटल कंडेट की संख्यां देखेगा तो 9,12,000 है एक सिफ्ट में यहां पर 3,000,000 का सेंटर बने आ जाएगा इस तरह से आप देखेगा तो 3 सिफ्ट में मिनिमम परिक्षा होगी नहीं तो यहां पर ढहला है लाग करके चार सिफ्ट में भी परिक्षा ली जा सकते का कैसे क्या formula होते हैं एक separate वीडियो में आप लोगों को बना कर देंगे कि कैसे आप percentile में अधिक सधिक marks ला सकते हैं जिससे आपका selection हो जाया असानी से कौन-कौन से ऐसी गलती है जो आपको नहीं करना है तो यहां पर दोस्तों आपको अच्छे समझ में यह आ गया कि भी ह एक जाम बिल्कुल सकती तरीके से ली जारी इससे होगा क्या कि cut up बहुत high नहीं जाएगा और high नहीं जाएगा तो आपका असानी selection हो जाएगा आपको 120 प्लस target रख करके त्यारी करना है question अच्छे level करेगा लगभग अगर आपका 115 question सही हो जाएगा general categories अगर आप आते हैं त result हो जाएगा female की बात करें तो लगभग आपका 100 प्लस यानी 102 103 question यानी 100 तक सही हो जाता है तो बिल्कुल आपका result हो जाएगा result category से आते हैं तो सभी category में आप 2-3 नमरी से कम करके इस तरह से आप अपना target रख सकते हैं selection की जहां तक बात है दोस्तों तो सभी को आप सभी को आपको एक्जाम देना है पहला भी आपको सबसे पहले पीटी पास करना है तो पीटी के लिए आप मीशन मोड में लग जाए प्रिवियस एर question दोस्तों आपके लिए सबसे अधिक जरूरी है 20 साल का question अगर आप complete कर लेते हैं और उसको discussion के साथ खास करके आप देखेगा बि यहर SAC pattern यह सब चीज़ों से आप तो पहले से परिचीत है कैसे क्या question रहेगा तो दोस्तों बेहतर त्यारी किलाप जाए फटा फट अप्लिकेशन से जुर जाए क्रैस कोर्स ज्वैन कर लिए इसमें आप लोगों को प्रिवियस एर का question के साथ साथ सभी विशाई की संपू जोइन कर सकते जिसमें 75 में 75 की त्यारी आप लोगों को पूरे details में कराएंगे जिससे आप असानी से 75 में 70 question बना पाए अगर आपकी पहले से 75 में 75 बनेगी कि अगर बहुत अची त्यारी नहीं है तो minimum आपका 70 बन जाता है तो आपका असानी से result हो जाएगा और practice state दोस्तो जोइन कर सकते एक दो दिनों में practice state आ जाएगी और बहुत ही compressed प्रा practice state जोइन कर सकते हैं practice state में जो बिहार SSC का pattern है अभी जो हाल-फिल-हाल में exam लिया गया स्यम उसी pattern पर रहेगा और सारा कुछ वैसा ही रहेगा जैसे exam में आपको उसी तरह का question देखने मिलेगा सबसे latest exam द तो same pattern पर आप लोगो practice state मिलेगा बांकी course के बारे में सारा कुछ आप लोग देखी लिए और बिहार SSC अपनी वर से mission mode में लग गया है तो आप भी mission mode में त्यारी में लग जाईए अब यह मत सूचिए कि परिक्षा October में नहीं ली जाएगी November में होगी इनकार्नों से December में हो से त्यारी में लग जाएए